हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Selaginella मेंबर जो कि टेरिडोफाइट्स में आता है उसका female gametophyte यानी कि मादा युग्मकोद्भिद की डेवलपमेंट या उसके विकास के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले मैंने मेल gametophyte डेवलपमेंट का भी वीडियो बनाया था, उसे भी आप देखें और समझने की कोशिश करें। तो female gametophyte जो है वो सबसे पहले इसके लिए हम देखते हैं जो इसका बीजाणुधानी है उसमें हम देख रहे हैं एक बाहर ये जैकेट है और उसके अंदर हमको तीन हमें दिख रहे हैं, यूजुअली इसमें चार होते हैं, एक पीछे की ओर होता है, तो चार बीजाणु होते हैं जो कि रहते हैं इसमें। और उनकी जो आकार है, अगर हम माइक्रोस्पोर से कंपेयर करते हैं तो इनका जो आकार होता है वो बड़ा होता है और इनकी संरचना में जो बाहरी भित्ति होती है उस वो भी रंगीन होती है और बाहरी चोल जो होता है वो स्थूल और ऑर्नामेंटेड यानी कि अलंकृत होता है, जबकि जो अंतः चोल है वो इसमें बहुत ही पतली, एक पतली परत के रूप में होता है। फिर इसमें आता है कि प्रत्येक बीजाणु जो है वो अगुणित केंद्रक होता है उसमें कणिका, जो कि कणिका में कोशिका द्रव्य तथा वसा बूंदों के रूप में संचित भोजन करता है। अब डेवलपमेंट जब हम देखते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं, तो सबसे पहले जो गुरु बीजाणु है यानी कि मेगास्पोर जो होता है उसका अंकुरण जो है वो बीजाणुधानी धर के, के भीतर ही हो जाता है। और इसका जो अंकुरण है, अधिकतर जातियों में जो युग्मकोद्भिद है उसकी मुक्त केंद्रकीय अवस्था में अर्थात के कोशिकीय अवस्था प्राप्त करने से पूर्व ही विमुक्त होता है। अब यहाँ हम देख रहे हैं कि विभाजन जो हो रहा है, यहाँ पर जो आपको पहला वाला चित्र दिख रहा है उसमें सेंटर के अंदर एक वैक्यूल है यानी कि रिक्तिका है और उसके चारों ओर जो इसका जो कोशिका थी उसमें विभाजन हुआ, सॉरी जो केंद्रक था उसमें विभाजन हुआ और ये फ्री न्यूक्लियर स्टेज इसमें आ जाती है। फ्री न्यूक्लियर डिवीजन यानी कि मुक्त केंद्रीय की केंद्र की विभाजनों के द्वारा अनेक केंद्रक इसमें बनते हैं। वह जो जितने भी केंद्रक बने हैं वो कोशिका द्रव्य की पतली परिधीय भित्ति में, परिधीय परत में ये विन्यासित हो जाते हैं। अब हम बाहर की ओर देखते हैं, यहाँ पर कोशिका द्रव्य था उसकी एक पतली सी परत थी और उसमें ये सब अपने आप को अरेंज कर लेते हैं। सेंटर में वैक्यूल है और उसके चारों ओर ये फ्री न्यूक्लियर डिवीजन से बनी अनेक केंद्रक जो हैं वो वहाँ पर लग जाते हैं। धीरे धीरे क्या होता है, बीजाणु के जीवद्रव्य में वृद्धि होने लगती है और जिससे जो केंद्रीय रिक्तिका है उसका आकार छोटा होता जाता है। और एक समय ऐसा आता है जब वो पूर्णतः ही समाप्त हो जाता है, जो सेंट्रल वैक्यूल होता है वो। और इसके पश्चात क्या होता है, जो केंद्रक हैं उनमें भित्ति का निर्माण शुरू होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं भित्ति का निर्माण शुरू हो गया है, यानी कि सेल्यूलर स्टेज आनी शुरू हो गई है। तो इस प्रकार केंद्रक कम हो गया है और न्यूक्लियस जो थे वो भी अब सेलुलर फॉर्म में आने शुरू हो गए हैं।
जो भित्ति निर्माण होता है, सर्वप्रथम जो है वो शीर्षस्थ क्षेत्र में जो त्रिअरीय खांच थी उसके नीचे प्रारंभ होता है और वहाँ पे दो तो दो से तीन स्तरीय यहाँ पे कोशिका ऊतक बनता है। देखिए आप यहाँ देख रहे हैं दो से तीन स्तरीय यहाँ पे कोशिका ऊतक बन गया है। इस क्षेत्र को रिप्रोडक्टिव रीजन कहते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ भी है, देखिए रिप्रोडक्टिव रीजन किस क्षेत्र को कहते हैं, ये जो सेलुलर क्षेत्र बन गया है, बनना शुरू हुआ है, उसको हम रिप्रोडक्टिव रीजन कहते हैं। अब आधारीय जो मुक्त केंद्रीय भाग था, जहाँ फ्री न्यूक्लियर डिवीजन वाला फ्री न्यूक्लियर क्षेत्र जो था, बाद में वो भी धीरे धीरे कोशिका भित्ति निर्माण के साथ ही कोशिकीय हो जाता है। और इस क्षेत्र की जो कोशिकाएँ हैं वो आकार में बड़ी और स्टार्चयुक्त होती हैं, जिसे हम स्टोरेज रीजन कहते हैं। ये जो नीचे वाला है वो स्टोरेज रीजन कहलाता है। अब यहाँ पर क्या है कि ये जो ऊतक क्षेत्र है बहु केंद्र के जीवद्रव्य से एक डायफ्राम के द्वारा पृथक रहता है। जो ऊपर वाला क्षेत्र है और फ्री न्यूक्लियर क्षेत्र है वो यहाँ पर एक डायफ्राम, ये जो बन गया है क्षेत्र, इसको बोलते हैं डायफ्राम, और इसके द्वारा ये विभेदित रहते हैं। अब इसमें अगला वाला देखिए चित्र, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो सेलुलर वाला क्षेत्र था वहाँ पर आर्चिगोनिया या स्त्रीधानी विकसित होनी शुरू हो गई हैं। इस अवस्था में बीजाणु जो हैं, बीजाणु भित्ति त्रिअरीय कटक से फट जाती है। यहाँ पर हम देखते हैं, ये देखिए त्रिअरीय कटक जो था जहाँ पर कि ट्राई रेडिएट रिज थी वहाँ से वो फट जाती है और जनन क्षेत्र जो है वो बाहर की ओर अवतरित हो जाता है, अनावरित हो गया यहाँ पर। ये वाला पूरा का पूरा रिप्रोडक्टिव रीजन है। इस क्षेत्र की कोशिकाओं में अब धीरे धीरे क्लोरोफिल उत्पन्न होने लगता है और कुछ कोशिकाएं इसमें से ऐसी होती हैं जो कि स्त्रीधानी प्रारंभिका यानी कि आर्चिगोनियल इनिशियल का कार्य करने लगती हैं, स्त्रीधानी प्रारंभिका का कार्य करने लगती हैं। अब हम देख रहे हैं कि जो डेवलपमेंट शुरू हुआ है उसमें डेवलपमेंट किस प्रकार होता है। अगले चित्र में देखिए आप, यहाँ पर एक आर्चिगोनियल इनिशियल है। यहाँ पर ये देख रहे हैं आप आर्चिगोनियल इनिशियल, कोई भी एक कोशिका उसकी उसकी तरह एक्ट कर सकती है। स्त्रीधानी प्रारंभिका में एक परिणत विभाजन होता है। इसमें क्या होता है, एक परिणत विभाजन यानी कि पेरिक्लिनल डिवीजन होता है और इससे एक प्राइमरी कवर सेल और एक सेंट्रल सेल बनता है। देखिए परिणत विभाजन किस प्रकार होता है, इस प्रकार परिधि बनती है। जब परिधि या लेयर्स बनती हैं तो उसको हम पेरिक्लिनल डिवीजन कहते हैं। तो यहाँ पर बाहरी अंदर बाहर वाली कौन सी होगी, primary cover cell, primary कवर सेल बाहर वाली जो बनी है, और अंदर वाली है primary central cell central cell. तो सेंटर में है इसलिए उसको सेंट्रल सेल या केंद्रीय केंद्रीय कोशिका कहते हैं, और बाहर वाली जो है वो प्राइमरी कवर सेल या प्राथमिक आवरण कोशिका कहलाती है। अब प्राथमिक आवरण कोशिका में एक दूसरे के समकोण पर दो उदग्र विभाजन होते हैं। ये किस प्रकार होता है देखिए, जैसे ये कोशिका है और इसमें समकोण पर उदग्र विभाजन होते हैं इस प्रकार। तो कितनी कोशिकाएं हो गई इसमें? चार कोशिकाएं हो गई। इन चार कोशिकाओं को ग्रीवा ग्रीवा प्रारंभिका कोशिका या नेक इनिशियल्स कहते हैं। एन ई सी के नेक इनिशियल्स, नेक इनिशियल्स या ग्रीवा प्रारंभिका कहते हैं, कोशिकाएं कहते हैं। तो क्या कैसे बनी थी ये? जो प्राइमरी कवर सेल था, बाहर वाला था, उसमें एक दूसरे के समकोण पर विभाजन होते हैं जिससे कि चार कोशिकाएं बनती हैं। समकोण पर विभाजन मैंने आपको दिखाया इस तरह से होंगे जिससे कि एक दो तीन चार कोशिकाएं बनेंगी जो कि नेक इनिशियल्स कहलाती हैं। इनमें एक अनुप्रस्थ विभाजन, अब इनमें क्या होता है, एक अनुप्रस्थ विभाजन से दो कोशिकीय ऊंचाई की, अब ये जो कोशिका थी इनमें वापस एक अनुप्रस्थ विभाजन होता है। अनुप्रस्थ विभाजन है, अब आप यहाँ से आप देखेंगे तो नहीं समझ आएगा। जैसे ये कोशिका थी ऊपर चार में डिवाइड हुई थी और नीचे वापस एक और कोशिका आ गई, तो कितनी टोटल आठ कोशिकाएं हैं। देखने में ऐसे हम इसको समझा नहीं सकते क्योंकि थ्री डी स्ट्रक्चर बनता है, पर आप इसको समझिए कि जैसे आप एप्पल ले रहे हैं, एप्पल को काट रहे हैं, ऊपर से आपने देखा तो वो चार में कट गया, वही नीचे बीच बीच में से फिर एप्पल को काट दिया आपने तो वो कितने हो गई, नीचे चार कोशिकाएं हो गई, ऊपर चार कोशिकाएं हो गई। तो इस तरह से दो कोशिकीय ऊंचाई की यहाँ पर नेक का निर्माण होता है। अब ग्रीवा बन गई, तो यहाँ पर ये देखिए, ये दिख रही है इसमें ग्रीवा आपको, ये दो कोशिकीय एक और दो, दो कोशिकीय ऊंचाई की ग्रीवा बनती है। फिर प्रत्येक जो सेंट्रल सेल थी, अब जो केंद्रीय कोशिका थी उसमें एक परिणत विभाजन होता है और प्राइमरी कैनाल सेल और प्राइमरी वेंट्रल सेल बनती है। सेंट्रल सेल हमने देखा था बीच में थी, उसमें एक परिणत विभाजन वापस हुआ, तो कौन सी कौन सी बनी इसमें, बाहर की तरफ primary cover cell, primary canal sorry primary canal cell और सेंटर में प्राइमरी वेंट्रल, दो कोशिकाएं बनती है। केंद्रीय कोशिका एक परिणत विभाजन द्वारा एक प्राइमरी कैनाल सेल और एक सेंट्रल सेल, यानी कि प्राथमिक नाल कोशिका जो कि कैनाल सेल कहलाती है और प्राइमरी वेंट्रल सेल जिसे हम अंडधा कोशिका कहते हैं, ये दो कोशिकाएं बनती हैं।
अब प्राइमरी जो नाल कोशिका है वो अविभाजित रहती है और सीधे ही नेक कनाल सेल के रूप में कार्य करती है। हमें पता है जो ग्रीवा होती है, जैसे देखिए ग्रीवा है, ये ग्रीवा की तो कोशिकाएँ दो कोशिकीय स्तर बन गया जो इससे पहले वाले डिवीजन में हमने देखा था, पर ग्रीवा के बीच में भी एक कोशिका होती है जिसे बोलते हैं ग्रीवा नाल कोशिका, यानी कि नेक कैनाल सेल, एनसीसी भी कहते हैं शॉर्ट में इसको, नेक कैनाल सेल या ग्रीवा नाल कोशिका। तो ग्रीवा नाल कोशिका जो बनी है वो एक होती है और यहाँ पर सेंटर में है के रूप में कार्य करती है। दूसरी जो थी अंडदा, प्राथमिक अंडदा कोशिका, उसमें एक अनुप्रस्थ विभाजन होता है। ये अंडदा कोशिका थी, इसमें एक अंड, एक ट्रांसवर्स डिवीजन होता है और दो कोशिकाएं बनती हैं, ऊपर वाली वेंटर कैनाल सेल और नीचे वाली एग। ठीक है, तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये स्त्रीधानी का सं, की संरचना है जिसमें कि ऊपर ग्रीवा है, ये ग्रीवा है जिसमें एक, ये तो नेक है जिसमें नेक कैनाल सेल है, ये वेंटर है जिसमें वेंटर कैनाल सेल है और सबसे नीचे एग है। तो नेक जिसके सेंटर में नेक कैनाल सेल, नीचे वाला फूला हुआ भाग जिसको वेंटर कहते हैं, उसमें ऊपर की ओर वेंटर कैनाल सेल और नीचे की ओर एग या अंड होता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो परिपक्व स्त्री धानी है वो एक छोटी ग्रीवा, वो अंडदा यानी कि वेंटर में विभेदित होती है और ग्रीवा स्तर पर जो उभरी हुई रहती है तथा चार उदग्र कोशिकीय पंक्तियों से बनी हुई होती है। ग्रीवा की जो ऊंचाई है वह दो कोशिका की होती है, जैसा अभी हमने डेवलपमेंट में देखा, और ग्रीवा नाल में जो है एक नेक कैनाल सेल स्थित होती है। अंडदा में एक अंडदा नाल कोशिका यानी कि वेंटर कैनाल सेल जिसको वीसीसी कहते हैं और एक एग स्थित होता है। तो इस प्रकार से हमने डेवलपमेंट इसका देखा। अब इसके आगे जो फर्टिलाइजेशन है, फर्टिलाइजेशन में हम देखते हैं कि जो नेक कैनाल सेल और वेंटर कैनाल सेल होती हैं वो आ, उसमें विघटित हो जाती हैं और जो पुमड़ू बने थे ग्रीवा, वो ग्रीवा नाल कोशिका के द्वारा पुमड़ू जो कि हमने मेल gametophyte में देखे थे इससे पहले वाले वीडियो में, वो जो बने हैं वो ग्रीवा नाल कोशिका के द्वारा जो है एंथ्रोजॉइड अपने कशाभिकाओं के द्वारा स्वयं करते हैं श्लेष्मा में और वहाँ से वो तैरकर स्त्रीधानी में प्रवेश करते हैं। वहाँ पर वो एग के साथ फ्यूज़ होते हैं यानी कि संयुक्त होते हैं और जाइगोट का निर्माण करते हैं। इस प्रकार फर्टिलाइजेशन पूरा होता है और जाइगोट का निर्माण होता है। ठीक है, तो ये हमने देखा female gametophyte का पूरा डेवलपमेंट और डेवलपमेंट ऑफ the किस प्रकार वो फर्टिलाइजेशन या निषेचन इसमें इस पादप में पूर्ण होता है।